नमस्कार, मैं हूं शशि। संध्या सामाचार में आपका स्वागत है। आइए Jharkhand के दिन भर की खबर जानते हैं।
Ranchi के अंतर्राज्यीय बस टर्मिनल में पांच बसों में लगी आग। Jharkhand की राजधानी Ranchi के कांटाटोली स्थित सबसे व्यस्त बस स्टैंड में खड़ी पांच बसों में आग लग गई। बता दें कि कांटाटोली के खादगढ़ा बस स्टैंड में खड़ी बसों में आग लग गई। घटना की भयावह तस्वीरें सामने आई है। तस्वीरों में बसें धू धू कर जलती नजर आ रही है। बसों में आग लगने से वहां काम कर रहे कर्मचारियों और सैकड़ों की संख्या में मौजूद यात्रियों में भगदड़ जैसी स्थिति उत्पन्न हो गई। गौरतलब है कि ऐसा ही हादसा पिछले साल दिवाली के मौके पर हुआ था, जब बस में आग लगने से उनमें सो रहे चालक और सह चालक की मौत हो गई थी। हालांकि ताज़ा घटना में फिलहाल स्पष्ट नहीं है कि बसों में कोई मौजूद था या नहीं। आग बुझाने के प्रयास किए जा रहे हैं, इसके बाद ही स्थिति स्पष्ट होगी। घटना के संबंध में बताया जाता है कि गुरुवार की दोपहर दो अचानक बस स्टैंड के एक हिस्से से धुआं उठता दिखा। थोड़ी ही देर में दो बसें धू धू कर जलने लगी। इन जल रही बसों ने कुछ ही मिनटों में पास खड़ी तीन अन्य बसों को भी अपनी चपेट में ले लिया। Ranchi में 300 करोड़ की लागत से बनेगा कौशल विकास कॉलेज। राजधानी में लगभग 300 करोड़ रुपए की लागत से कौशल विकास कॉलेज खोला जाएगा। आज तकनीक का जमाना है, कल कारखानों से लेकर आम जनजीवन में मशीनें जगह लेती जा रही है। ऐसे में स्किल्ड होना हर हाल में जरूरी है। बता दें, मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने बुधवार को प्रज्ञा फाउंडेशन द्वारा संचालित आईटीआई कौशल विकास कॉलेज, नर्सिंग एवं कल्याण गुरुकुल के लगभग 500 विद्यार्थियों को विभिन्न संस्थानों के लिए नियुक्ति पत्र प्रदान करते हुए बातें कही। मुख्यमंत्री ने कहा है कि Jharkhand की गिनती देश के पिछड़े राज्यों में होती है। गरीबी और पिछड़ेपन से राज्य को निकालने के लिए तेजी से काम कर रहे हैं। Ranchi में अदा की गई ईद उल अजहा की नमाज। राजधानी Ranchi में ईद उल अजहा की नमाज अदा कर ली गई। बारिश की वजह से राजधानी Ranchi के अधिकांश स्थानों पर नमाज मस्जिदों में अदा की गई। कुछ जगहों पर जरूर मस्जिद के बाहर भी नमाज अदा की गई। बकरीद को देखते हुए Ranchi पुलिस भी बेहद सतर्क है। Ranchi के तमाम संवेदनशील स्थानों पर गुरुवार की सुबह पाँच बजे से ही पुलिस बल अपनी ड्यूटी संभाल चुके थे, जो देर रात तक जारी रहेगी। बता दें, राजधानी Ranchi में ईद उल अजहा को लेकर काफ़ी उत्साह देखने को मिला। हालांकि तीन दिनों से हो रही लगातार बारिश की वजह से उत्साह में थोड़ी खलल जरूर पड़ी। बारिश की वजह से ही Ranchi के हरमू रोड ईदगाह में काफ़ी सालों के बाद नमाज अदा नहीं की गई। अंजुमन इस्लामिया के द्वारा यह तय किया गया था कि ईदगाह में इस बार नमाज अदा नहीं की जाएगी। भारी बारिश की वजह से यह फैसला लिया गया।
लॉकडाउन का असर जमशेदपुर के 200 लोगों के उड़े होश। Jharkhand के जमशेदपुर शहर में 200 से ज़्यादा लोग कोर्ट की चिट्ठी देख भौचक रहे। चिट्ठी में लिखा है कि जमानत लीजिए वरना जेल की हवा खाइए। जिन्हें कोर्ट की चिट्ठी मिली है उनमें से अधिकांश बुजुर्ग हैं। पूरी चिट्ठी पढ़ी तो पता चला कि कोरोना के लॉकडाउन के दौरान उन पर केस हुआ था। उस वक्त उन्हें भनक भी नहीं लगी। बता दें, मॉर्निंग वॉक करने के दौरान पुलिस एक स्कूल में ले गई और सबका आधार कार्ड देखकर छोड़ दिया। बाद में उसी आधार पर उन पर केस दर्ज कर दिया गया। अब जब वारंट जारी हुआ तो थाना और कोर्ट का चक्कर लगा रहे हैं। कोरोना को लेकर घोषित लॉकडाउन उल्लंघन के आरोप में पकड़े गए शहर के 200 लोगों पर उनके कोर्ट में हाजिर नहीं होने की स्थिति में वारंट जारी किया गया है। Ranchi पुलिस ने पाँच अपराधियों को किया गिरफ्तार। Ranchi पुलिस ने अलग अलग मामलों में पाँच अपराधियों को गिरफ्तार किया है। पिठौरिया पुलिस ने जहां लूट कांड में शामिल चार अपराधियों को गिरफ्तार किया है, वहीं चुटिया थाना के पुलिस ने हत्या के एक आरोपी को गिरफ्तार किया है। बता दें, पिठौरिया पुलिस ने सीसी पेट्रोल पंप बाड़ू और सात जून को आलम इंडियन गैस एजेंसी के कर्मियों के साथ लूट का उद्भेदन कर लिया है। इसमें शामिल चार अपराधियों को हथियार के साथ गिरफ्तार कर लिया गया। वहीं पुलिस ने Ranchi station road bus depot के समीप 16 दिन पहले रोहित हत्याकांड का खुलासा कर लिया है। Ranchi से पीएलएफआई के तीन उग्रवादी गिरफ्तार। Ranchi पुलिस ने पीएलएफआई के तीन उग्रवादियों को गिरफ्तार किया है। इसमें पुलिस एनकाउंटर में मारे गए कुख्यात पीएलएफआई उग्रवादी पुनिया का खास सहयोगी रहा आकाश उर्फ एलेक्स भी शामिल है। तीनों के पास से हथियार भी बरामद किए गए। पुलिस एनकाउंटर में मारे गए कुख्यात पीएलएफआई उग्रवादी पुनीत के खास सहयोगी रहे आकाश उर्फ एलेक्स को Ranchi पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया। आकाश के साथ ही पीएलएफआई के दो और उग्रवादी को भी गिरफ्तार किया गया। आकाश उर्फ एलेक्स के ऊपर हत्या, आर्म्स एक्ट और रंगदारी के कई मामले पहले से ही दर्ज हैं। गिरफ्तार उग्रवादियों के पास से पुलिस ने हथियार भी जब्त किया है। Jharkhand में भ्रामक खबरें फैलाने वालों पर सरकार रखेगी नजर। प्रिंट मीडिया में छपी खबरों पर नजर रखने के लिए सरकार ने प्रिंट मीडिया मॉनिटरिंग पोर्टल बनाया है। सरकार से जुड़ी कितनी खबरें छपी है, कितनी खबरें सरकार के खिलाफ हैं, इन सब की मॉनिटरिंग पोर्टल के जरिए की जाएगी। अधिकारियों को खबरों की मॉनिटरिंग और उन्हें पोर्टल के डैशबोर्ड पर अंकित करने का प्रशिक्षण भी दिया जा रहा है। इधर सीएम की प्रधान सचिव सह मंत्रिमंडल सचिवालय एवं निगरानी विभाग के प्रधान सचिव वंदना डाडेल ने राज्य के सभी अपर मुख्य सचिव, प्रधान सचिव, सचिव, सभी उपायुक्त को पत्र जारी कर समाचार पत्रों में प्रकाशित भ्रामक खबरों पर खंडन भेजने का निर्देश दिया है। उन्होंने लिखा है कि विभिन्न विभागों से संबंधित फेक न्यूज समाचार पत्रों में प्रकाशित किए जाने के मामले प्रकाश में आए हैं। इससे लोगों में भ्रम की स्थिति उत्पन्न होती है।
सरजू राय पर मंत्री बन्ना ने किया था मानहानि का केस, अदालत ने कर दिया खारिज। विधायक सरजू राय के खिलाफ मंत्री बन्ना गुप्ता द्वारा दायर मानहानि के मामले को चाईबासा के विशेष एमपी एमएलए कोर्ट के जज ऋषि कुमार ने नॉन मेंटेनेबल बताते हुए खारिज कर दिया। मंत्री बन्ना गुप्ता ने विधायक सरजू राय के खिलाफ चाईबासा स्थित विशेष एमपी एमएलए न्यायालय में 10 मई 2023 को अपने अधिवक्ता प्रकाश झा के माध्यम से शिकायत वाद दाखिल कराया था। इसमें आरोप लगाते हुए कहे थे कि विधायक सरजू राय द्वारा राजनीतिक प्रतिद्वंदियों के कारण उनके सोशल मीडिया हैंडल एवं स्थानीय समाचार पत्रों में गलत जानकारी एवं असत्य तथ्य प्रसारित किए गए। साथ ही यह भी कि मंत्री बन्ना गुप्ता द्वारा प्रतिबंधित हथियार रखा गया है और उसका उपयोग किया गया है एवं जी चौवालीस ग्लॉक पिस्टल निषिद्ध हथियार है। श्रावणी मेला में बाबा बैद्यनाथ पर अर्घा सिस्टम से ही होगा जल अभिषेक। चार जुलाई से दो चरणों में प्रारंभ हो रहे श्रावणी मेले के सफल संचालन को मंदिर प्रभारी दीपांकर चौधरी ने पंडा धर्मरक्षिणी सभा के साथ बैठक की। बैठक में शीघ्र दर्शनम से प्राप्त होने वाली राशि का शेयर सभा को देने, पुरुषोत्तम मास में होने वाली व्यवस्था व मंदिरों में आए दिन घुसपैठ को लेकर हो रही चर्चा के बारे में बातें हुई। सूत्रों से मिली जानकारी के अनुसार बैठक में सभा द्वारा करीब एक साल से कूपन से मिलने वाली राशि का भुगतान नहीं होने के बारे में प्रमुखता से बातें रखी गई, जिसमें कि मंदिर प्रभारी ने जल्द ही राशि को उपलब्ध कराने का आश्वासन दिया है। वहीं पुरुषोत्तम मास में स्पर्श पूजा एवं कूपन का रेट कम करने की मांग को खारिज करते हुए कहा है कि मेले की तैयारी दो महीने के लिए की गई है, सारी तैयारियाँ हो चुकी है। दो महीने के लिए पुलिस बल अधिकारी, दंडाधिकारी आदि का आदेश सरकार की ओर से स्वीकृत किया जा चुका है। देवघर में नवंबर से मिलने लगेगी पाइपलाइन रसोई गैस। दिल्ली में बुधवार को केंद्रीय पेट्रोलियम मंत्री हरदीप सिंह पुरी के कार्यालय में गोड्डा सांसद डॉक्टर निशिकांत दुबे ने पेट्रोलियम मंत्रालय के अधिकारियों के साथ बैठक की। बैठक में आईओसीएल एवं एचपीसीएल के अधिकारी भी शामिल हुए। इस दौरान बैठक में निर्णय लिया गया कि देवघर और मधुपुर में घर घर पाइप के जरिए घरेलू गैस की आपूर्ति का काम नवंबर तक पूरा कर लिया जाएगा। सांसद डॉक्टर दुबे ने कहा है कि प्रत्येक महीने काम की मॉनिटरिंग होगी। अधिक से अधिक गैस कनेक्शन का फार्म कलेक्शन का काम पूरा करना है। नवंबर में देवघर शहर में पाइप से घर घर गैस आपूर्ति योजना का उद्घाटन करने केंद्रीय पेट्रोलियम मंत्री हरदीप सिंह पुरी देवघर आएँगे। गुमला में अवैध संबंध के शक में पति ने पत्नी को उतारा मौत के घाट। गुमला जिला के चैनपुर में एक युवक ने अवैध संबंध के शक के चलते अपनी पत्नी की मुर्गा काटने वाले चापर से गला काटकर मौत के घाट उतार दिया। आरोपी पति घटना को अंजाम देने के बाद चैनपुर से फरार होने के लिए चैनपुर बस स्टैंड पहुंचा था, जिसकी गुप्त सूचना पुलिस को मिली। पुलिस ने चैनपुर बस स्टैंड से उसे गिरफ्तार कर लिया है। बताया जाता है कि पति पत्नी का अक्सर विवाद होता रहता था, जिसके कारण पत्नी काफी समय से अपने मायके रामपुर गांव में रह रही थी।
गुमला जिला को मिलेगा राष्ट्रपति पुरस्कार। गुमला जिले में भूमि का डिजिटलाइजेशन व ऑनलाइन कार्यों को लेकर गुमला जिला को राष्ट्रपति पुरस्कार मिलेगा। इस पुरस्कार के लिए Jharkhand राज्य के 12 जिलों का चयन किया गया है, जिसमें गुमला जिला भी शामिल है। जिले में निन्यानवे प्रतिशत से भी अधिक खतियान मैपिंग, रजिस्ट्रेशन, पंजी टू समेत भूमि संबंधी अन्य चीजों का डिजिटलाइजेशन किया गया। साथ ही जिले भर से लगभग 27 लाख रुपए का राजस्व भी प्राप्त किया गया। राजस्व प्राप्ति की उपलब्धि 15 से 16 लाख तक ही थी, परंतु इस बार बढ़ोतरी हुई है। भूमि संबंधी इस उपलब्धि पर गुमला जिला का चयन पुरस्कार के लिए किया गया। उक्त बातें उपायुक्त सुशांत गौरव ने बुधवार को मासिक प्रेस कॉन्फ्रेंस में कही है। उपायुक्त ने कहा है कि गुमला जिला दिनों दिन प्रगति के पथ पर अग्रसर है। हालांकि चुनौतियां भी हैं, परंतु हर चुनौतियों का सामना करते हुए जिला आगे बढ़ रहा है। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.